हेलो बच्चों तो ये पाँचवीं कक्षा के गणित के आधार पर जो नवोदय की प्रवेश परीक्षा होती है तो मैं उसकी तैयारी आपको कराऊँगा और सभी बच्चों के लिए हेल्प करेगा। आपको लगेगा कि गणित कितना आसान होता है। तो शुरू करते हैं नवोदय प्रवेश परीक्षा के लिए ये गणित की तैयारी, ठीक है?
तो पहले चैप्टर शुरू करते हैं, संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम। पहले सम विषम संख्या को समझ लेते हैं। सम संख्या इवन नंबर, जिस संख्या का इकाई का अंक शून्य, दो, चार, छः या आठ हो तो वह सम संख्या होती है। यानी कि हमने इकाई का अंक देख लेना है। जैसे चार सौ अड़सठ, इसमें इकाई का अंक कितना है? आठ, तो ये सम संख्या है। पाँच सौ साठ, इसमें इकाई का अंक जीरो है, तो ये सम संख्या है। ऐसे कितनी बड़ी संख्या हो, हमने सिर्फ इकाई का अंक देख के पता लगा सकते हैं। ऐसे विषम ऑड नंबर, जिस संख्या का इकाई का अंक एक, तीन, पाँच, सात या नौ हो, जैसे दो सौ तेरह, इसमें इकाई में तीन है तो ये विषम हो गई। आठ सौ इकसठ, इकाई में अंक एक है।
बच्चों ये।
संख्याएं कई तरीके से लिखी जाती हैं, जैसे आपको पता है ये ऐसे आप गिनती आपको आती है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये पूरी दुनिया में चलती है, तो इसलिए इसको कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संख्याएं। इनको हिंदू अरेबिक नंबर भी कहते हैं। लेकिन जो हिंदी वाले हैं वो इस एक दो तीन को ऐसे लिखते हैं, एक दो तीन चार। आपने कहीं ये लिखी देखी होगी ज़रूर। तो ये हिंदी में गिनती लिखने का अलग तरीका है। तो लेकिन जो अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ रोमन संख्याएं कैसे लिखते हैं, तो रोमन संख्याओं को लिखने का एक अलग स्टाइल है। इसमें पहला नियम हम समझ लेंगे, इंग्लिश के कैपिटल लेटर में लिखी जाती है। तो एक के लिए आई, इंग्लिश का कैपिटल लेटर आई, पाँच के लिए इंग्लिश का कैपिटल लेटर वी, दस के लिए एक्स, पचास के लिए एल, सौ के लिए सी, पाँच सौ के लिए डी और एक हज़ार के लिए एम का प्रयोग किया जाता है। दूसरा नियम ये है, एक निशान तीन से ज़्यादा बार नहीं आ सकता है। जैसे हमने एक आई लिखा, दो के लिए दो आई, तीन के लिए तीन आई, लेकिन चार के लिए हम ऐसे चार आई नहीं लिख सकते। तो एक कोई भी निशान है वो लगातार तीन बार तो आ सकता है, उससे ज़्यादा बार नहीं आ सकता। तो हम चार कैसे लिखें फिर, ये तो गलत हो गया। तो चार लिखने का तरीका है कि पाँच को लिखते हैं हम वी, देखो पाँच को लिखते हैं वी, तो वी के अगर बाईं तरफ एक आई लगा दें तो इसका मतलब हो जाएगा पाँच में से एक कम हो गया, यानी कि चार हो गया। तो चार को ऐसे लिख सकते हैं हम, ठीक है। तो फिर आगे छः को कैसे लिखेंगे, वी आई, वी का मतलब पाँच, आई का मतलब एक, पाँच और एक छः। इसी तरह वी दो बार आई, पाँच दो सात हो गए। इस तरह वी तीन बार आई, पाँच तीन आठ हो गए। लेकिन अब हम चार डंडे तो लगा नहीं सकते हैं, फिर नौ कैसे लिखेंगे? तो यहाँ देखिए दस के लिए आता है एक्स, तो एक्स के अगर बाईं तरफ एक आई लगा दें तो ये हो जाएगा नौ, दस में से एक घट गया नौ। तो तीसरा नियम यही है। चौथा नियम कि बाईं तरफ लिखा मतलब घटाया और दाईं तरफ मतलब जोड़ दिया। अगर x के बाईं तरफ आई लग गया तो ये एक घट गया, नौ बन गया। अगर x के दाईं तरफ ऐसे आई लगा दिया तो वो एक बढ़ गया, यानी कि दस और एक ग्यारह हो गया। इसी तरह दस और दो बारह हो गया। तो ऐसे आप सीख सकते हैं। पैंतीस को रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे? तो हम तीन बार लिख सकते हैं एक निशान, दस दस दस, ये हो गया तीस और पाँच पैंतीस, एक्स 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 और वी, तो ये पैंतीस हो जाता है। चालीस को कैसे लिखेंगे? तो हम एक्स को चार बार नहीं लिख सकते हैं, तीन बार से ज़्यादा लिखा नहीं जा सकता कोई भी निशान, तो इसलिए पचास को एल लिखते हैं, तो एल के इधर एक्स आ गया, यानी कि पचास से दस कम, ये चालीस हो गया। तो इस तरह आप बाकी अभ्यास कर सकते हैं। एक सौ पाँच को रोमन में कैसे लिखोगे, छब्बीस को रोमन में कैसे लिखोगे, तो इसका आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। भारतीय संख्या प्रणाली और अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली। तो भारतीय संख्या प्रणाली जो आप बचपन से ही सीखते आए हो, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, उसके बाद लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, फिर अरब, दस अरब, ऐसे चलता है। तो इसमें इकाई, दहाई, सैकड़ा, उसके बाद कोमा लगता है, फिर हजार, दस हजार, फिर कोमा, फिर लाख, फिर ऐसे एक जैसे उदाहरण है पाँच लाख इक्कीस हज़ार छः सौ सात। तो ये, ये भारतीय संख्या प्रणाली है, इसमें लाख करोड़ ऐसे आता है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली यानी कि इंटरनेशनल सिस्टम है जो, उसमें लाख करोड़ नहीं आता। उसमें फिर क्या आता है, उसमें इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, यहाँ तक तो सेम है। उसके बाद लाख की बजाय यहाँ पे आ जाता है सौ हजार, फिर मिलियन। भारतीय संख्या प्रणाली में लाख करोड़ होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय में मिलियन बिलियन होते हैं। मिलियन के बाद दस मिलियन, फिर सौ मिलियन, फिर मिलियन के बाद बिलियन, उसके बाद ट्रिलियन। यानी कि इसमें तीन तीन पीछे से अगर हम कोमे लगाएं तो तीन तीन के कोमे लगेंगे। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, उसके बाद सौ हजार भी होता है, फिर उसके बाद मिलियन। यानी कि इसको कैसे पढ़ेंगे हम, एक मिलियन पाँच सौ इक्कीस हजार छः सौ सात।
इंग्लिश में मैं बताता हूँ, one million five hundred twenty one thousand sixty six hundred seven. तो इस तरह से आप इसका अभ्यास करके सीख सकते हैं भारतीय संख्या प्रणाली और अंतर्राष्ट्रीय। प्रश्न है, एक लाख को अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली में क्या कहा जाता है? एक लाख को अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली में कैसे लिखेंगे? सौ हजार। एक मिलियन को भारतीय संख्या प्रणाली में क्या कहा जाता है? एक मिलियन यानी कि दस लाख के बराबर होता है। ये आपने दोनों संख्या प्रणाली समझ लेनी है। नेक्स्ट टॉपिक अपना स्थानीय मान और वास्तविक मान। स्थानीय मान को प्लेस वैल्यू और वास्तविक मान को रियल वैल्यू या फेस वैल्यू भी कहते हैं। तो वास्तविक का मतलब होता है असली, वास्तविक मान। कई बार इसको जातीय मान भी हिंदी में लिखते हैं। तो किसी भी अंक का वास्तविक मान वह अंक खुद होता है। जैसे पाँच सौ इक्यासी में आठ का वास्तविक मान क्या होगा? आठ ही होगा। दो हज़ार चार सौ साठ में चार का वास्तविक मान कितना होगा? चार ही होगा। कोई भी कहीं पे भी है वो, उसका जो असली मान है वही उसका वास्तविक मान होगा। तो ये समझना आसान है। लेकिन ये स्थानीय मान, इसको थोड़ा ध्यान से सीखना आपने, इसमें बच्चे गलती करते हैं। प्लेस वैल्यू, किसी अंक का स्थानीय मान उसके स्थान से तय किया जाता है। जैसे आठ सौ पचानवे में नौ का स्थानीय मान हमने निकालना है, तो यहाँ नौ कौन से स्थान पे है? दहाई के स्थान पे, इकाई दहाई। तो नौ दहाई के स्थान पे है, तो दहाई यानी कि दस, उसको दस से गुणा कर दो तो ये आ जाएगा नब्बे। तो नौ का मान आ गया नब्बे। इसी तरह इकतीस हज़ार पाँच सौ सतासठ में एक का स्थानीय मान। अब ये ध्यान दीजिए कि एक कहाँ पे है? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, तो एक हजार इसका स्थानीय मान हो गया। ठीक है, तो स्थानीय मान निकालने का एक आसान तरीका है विस्तारित मान, एक्सपेंडेड नोटेशन। जैसे मैंने संख्या रखी यहाँ पे आठ लाख सत्रह हजार चौवन, तो चार का चार, पाँच का पाँच के बाद कितना अंक है? चार, तो इसको आप जीरो बना दो तो ये पचास हो गया। जीरो को तीन जीरो लिख दो या एक लिख दो। सात का स्थानीय मान सात हजार, मतलब सात के बाद तीन स्थान है तो उनको सबको जीरो जीरो बना दो। एक के बाद कितने स्थान है? चार स्थान है, तो चार जीरो लिख दो। आठ के बाद कितने स्थान है? पाँच, तो पाँच जीरो लिख दो। तो ये जल्दी से स्थानीय मान निकालने का तरीका है।
कुछ सवाल पूछे जाते हैं छोटी से छोटी संख्या और बड़ी से बड़ी संख्या बारे में, लीस्ट एंड ग्रेटेस्ट नंबर। तो छोटी संख्या निकालना तो आसान है, एक अंक की सबसे छोटी संख्या एक ही होती है।
दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी? कुछ बच्चे ग्यारह लिख सकते हैं, लेकिन ये गलत है, क्योंकि ग्यारह से छोटा तो दस है, उसमें भी तो दो अंक है ना, एक एक। तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या इसी तरह क्या होगी? सौ होगी, क्योंकि निन्यानवे में तो दो अंक रह जाएँगे तो हमें तीन अंक चाहिए, एक लिख के बाकी ज़ीरो ज़ीरो लगा दो। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या एक लिख के बाकी तीन ज़ीरो लगा दो तो वो चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हो जाएगी। ऐसे बाकी भी आप निकाल सकते हैं। अब बड़ी से बड़ी संख्या, तो एक अंक की सबसे बड़ी संख्या होती नौ। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? निन्यानवे, ठीक है ना। तीन अंकों की तीन बार नौ लिख दो, चार अंकों की चार बार नौ, जितने भी बड़ी से बड़ी है तो उतने ही अंक उतनी बार नौ लिख दो, तो ये बहुत ही आसान हो जाता है समझना। फिर एक और सवाल आते हैं, उत्तरवर्ती और पूर्ववर्ती संख्या, सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर। तो यहाँ हमने ध्यान देना कि उत्तर का मतलब होता है बाद वाला, उत्तरवर्ती संख्या मतलब बाद वाली संख्या, संख्या में एक जोड़कर निकाली जाती है। जैसे 18 की उत्तरवर्ती क्या होगी? 18 जमा एक उन्नीस। इसी तरह 406 की उत्तरवर्ती संख्या होगी, 406 में एक जोड़ दो 407। इस तरह पूर्ववर्ती संख्या प्रीडिसेसर, पूर्व का मतलब यहाँ होता है पहले, तो इसमें की संख्या में एक घटाकर निकाली जाती है। जो संख्या दी हुई है उसमें से एक घटा दो। 18 की पूर्ववर्ती संख्या क्या होगी? 18 माइनस एक सत्रह। एक सौ बीस की पूर्ववर्ती संख्या 120 में एक घटा दो 119। इसी तरह 1000 की पूर्ववर्ती संख्या 1000 में एक घटाना है, यहाँ कोई गलती नहीं करनी घटाने में, तो ये आएगा नौ सौ निन्यानवे। इस तरह आप पूर्ववर्ती संख्या उत्तरवर्ती संख्या बता सकते हैं।
तो हम संख्याओं को प्रकार समझ लेते हैं। सबसे पहली होती प्राकृत संख्याएँ, इनको अंग्रेजी में कहते हैं नेचुरल नंबर्स। ये एक से शुरू होती है, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसे आगे चलती जाएंगी। सौ, फिर सौ से आगे दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, दस हज़ार, लाख, करोड़, ये ख़त्म नहीं होती हैं, चलती जाती हैं। तो ये एक से शुरू होती है और लाखों करोड़ों तक जाती है। इन्हें प्राकृत संख्याएं कहते हैं। इसके अलावा दूसरी संख्याएं होती है पूर्ण संख्याएं, होल नंबर्स। ये शून्य से शुरू होती हैं। बाकी ये प्राकृत संख्याओं वाली सारी संख्याएं होती हैं, लेकिन इसमें शून्य अलग से शामिल हो जाता है। देखो इसमें शून्य नहीं है, इसमें शून्य है, शून्य एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे ही आगे चलती रहेगी। तो अगर प्राकृत संख्याओं में शून्य यानी कि जीरो जोड़ दें तो वो हो जाती है पूर्ण संख्याएं, होल नंबर्स।
फिर आगे भाज्य संख्याएँ, कंपोजिट नंबर्स, एक से बड़ी वे प्राकृत संख्याएँ जो स्वयं तथा एक के अलावा कम से कम एक और संख्या से विभाजित हो सकती है, ये भाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। जो एक से और स्वयं से, एक और स्वयं से तो हर कोई संख्या विभाजित हो ही जाती है, इसके अलावा किसी एक और संख्या से विभाजित हो, जैसे चार, छः, नौ, पंद्रह। अब चार को आप देखो, यहाँ मैं चार को देखता हूँ, चार एक और चार से तो हो ही जाएगी विभाजित, उसके अलावा ये और किससे विभाजित हो सकती है? शाबाश, दो से, दो दूनी चार, पूरा कट गया। तो इस तरह से चार एक भाज्य संख्या है। इसी तरह छः, छः एक और छः के अलावा किस किस से हो सकती है? दो पे कट सकती है पूरी, हम्म, कट सकती है, दो तीन छः। और किससे कट सकती है? तीन से, शाबाश। तो इस तरह से अपने अलावा और एक के अलावा कोई और अगर किसी संख्या से भाग हो जाती है तो वो भाज्य संख्या होती है। ज़्यादातर संख्याएं भाज्य ही होती हैं, कंपोजिट नंबर ही होती हैं ज़्यादातर। कुछ संख्याएं भाज्य संख्याएं नहीं होती हैं, वो होती हैं अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर्स, यानी कि एक से बड़ी वे प्राकृत संख्याएं जो स्वयं तथा एक के अलावा किसी और संख्या से विभाजित नहीं होती हैं, उन्हें अभाज्य संख्याएं कहा जाता है। ये स्वयं मतलब खुद के अलावा एक, एक से तो सारी संख्याएं भाग हो जाती हैं और खुद से भी सारी संख्याएं भाग हो जाती हैं, उसके अलावा किसी और से जो भाग नहीं होती, जैसे दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह आदि आदि। तो इसमें कोई भी हम एग्जाम्पल उठा के देख सकते हैं, जैसे पाँच है, पाँच एक से विभाजित होती है, हम्म, पाँच से, पाँच से भी होती है, उसके अलावा किसी और संख्या से पाँच पूरा भाग हो जाता है, ऐसी कोई संख्या नहीं है, तो इसलिए पाँच हो गई एक अभाज्य संख्या। ध्यान दीजिए, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है।